Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
Dhaakad Khabar के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। इससे बेहतर काम तो हमने कर्नाटक के चुनाव के दौरान किया था। अगर आप लोग हमारे कैटेगरी में जाकर देखेंगे तो कर्नाटक बुलेटिन के नाम से हमने एक शुरू किया था और बहुत अच्छे से हम वहाँ की कवरेज दी थी। लेकिन लगता है इस बार जो लोकसभा का चुनाव चल रहा है, जो पूरे देश के अंदर चुनाव चल रहा है, उस पर Dhaakad Khabar सही से काम कर नहीं पा रहा है। दिक्कतें हैं, दुश्वारियाँ पता नहीं क्या है, जो भी हैं आप लोग समझे या काम चोरी समझ लीजिए, जो भी है। आज बात करना चाहता हूँ आपसे राजधानी दिल्ली को लेकर, राजधानी दिल्ली में मुसलमानों की भूमिका को लेकर। उस राजधानी की बात करना चाहता हूँ जिस राजधानी पर सैकड़ों साल तक मुसलमानों ने हुकूमत की। वहाँ खड़ा हुआ लाल किला दिखाई देता है जो बताता है कि यहाँ पे मुस्लिम शासक रहे हैं। यहाँ पर खड़ी हुई कुतुब मीनार बताती है कि यहाँ पे मुस्लिम शासक रहे हैं। इसके अलावा आप लोग जाएंगे लोधी रोड पर, लोधी गार्डन के अंदर आपको वहाँ पे जो खड़े हुए किले हैं वो आपको बताएंगे कि हाँ यहाँ मुस्लिम शासकों ने। तुगलकाबाद जाएंगे, वहाँ पे आपको पता चलेगा। पूरी दिल्ली के अंदर बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। वैसे उस ज़माने में दिल्ली को अलग अलग चीज़ों से जाना जाता था। शाहजहाँ ने शाहजहानाबाद बसाया, दिल्ली को उस नाम से जाना गया। तुगलक ने तुगलकाबाद बसाया गया और लोधी ने अलग से अपना बसाया था। तो लेकिन अगर हम सबको जोड़े तो हम कह सकते हैं कि हाँ मुसलमानों का एक लंबे अरसे तक यहाँ पर राज रहा है। लेकिन लोकसभा में क्या स्थिति रही मुसलमानों की, इस पर कभी आपने गौर किया है? ऐसी ही खबरें मैं कह रहा था फिर आपसे कि ऐसी खबरें आपके सामने रखने की कोशिश करना चाहता था, लेकिन नहीं कर पाए। खैर, छोटी सी एक अपील है, खबर के बारे में बताने से पहले अगर आप लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप लोग Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर सकते हैं। आसान तरीका और भी है, आप लोग प्ले स्टोर पर जाइए, हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। उससे बेनिफिट ये होगा कि जिस भी वक्त आप ऑनलाइन होंगे उसी वक्त क्लिक करेंगे, आपको हमारी तमाम खबरें दिन भर की मिल जाया करेंगी। आपको यूट्यूब पर खबर ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब चलते हैं बुलेटिन की तरफ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दिल्ली की राजनीतिक स्थिति की। तो दिल्ली की राजनीतिक स्थिति के बारे में आपको बता देता हूं। दिल्ली के अंदर कुछ सात लोकसभा सीटें हैं और जब बताते हैं नरेंद्र मोदी की सुनामी चल रही थी, शर्म तो आती नहीं है बोलते हुए कि सुनामी जो है एक तबाही का नाम है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ शर्म वाली बात क्योंकि तमाम टीवी चैनलों में भाजपा के प्रवक्ता और वो जो भोंपू एंकर है वो भी सुनामी ही बताता है। तो उसी अंदाज में मैं भी सुनामी की बात कर रहा हूँ कि सुनामी चल रही थी तो सातों की सातों लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने कब्जा कर लिया था। 2014 से सातों की सातों सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास हैं। अब किसी सीट पर उपचुनाव होने की नौबत नहीं आई, हो सकता है उपचुनाव होता तो स्थिति कुछ बदलती। 2015 में यहाँ विधानसभा चुनाव हुआ। यहाँ की 70 विधानसभा सीटों में से सड़सठ, ये देखिएगा, सत्तर विधानसभा सीटों में से सड़सठ पर आम आदमी पार्टी का कब्जा हो गया, कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया, तीन सीटें ले दे के बीजेपी के हिस्से में आई। तो ये यहाँ की राजनीतिक स्थिति है। छठे चरण के तहत यहाँ पर चुनाव होना है लोकसभा का सातों सीटों पर, यानी कि बारह मई को यहाँ पे चुनाव होना है।
और यहाँ आम आदमी पार्टी और कांग्रेस जो कह रहे हैं हम मिलकर चुनाव लड़ेंगे और भाजपा को हरा देंगे, लेकिन अभी उनका मेल मिलाप क्लियर नहीं हो पाया। बताते हैं उस मेल मिलाप के बीच में सबसे बड़ा रोड़ा बनी हुई है शीला दीक्षित। उनकी भी अपनी मजबूरी है। उन्हें लगता है कि जिस आम आदमी पार्टी ने पंद्रह साल की उनकी संतलत को उठा उखाड़ के फेंक दिया, उस आम आदमी पार्टी के साथ मिलकर वो दिल्ली में चुनाव लड़ें तो उनकी इमेज क्या बचेगी। अब आगे देखेंगे इनका गठबंधन होगा कि नहीं होगा, उसके बाद क्या स्थिति उभरेगी उस पर भी नज़र बनाए रखेंगे। खबर के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं। अब बात कर लेते हैं क्या है यहाँ पर मुसलमानों की स्थिति, उस पर भी गौर करना ज़रूरी है। तो देखिए, दिल्ली की दो लोकसभा सीटों पर मुसलमानों की बहुत ज़बरदस्त दावेदारी है और बहुत ज़बरदस्त उपस्थिति है, उपस्थिति है। काफ़ी तादाद में यहाँ पर मुस्लिम मतदाता मौजूद है। कुछ आंकड़े कहते हैं कि 35 से 40 फीसद तक फीसद तक यहाँ पे मुसलमानों की तादाद है, लेकिन बावजूद इसके यहाँ पर कोई पार्टी मुस्लिम को टिकट देती हुई दिखाई नहीं दे रही है। जो सीट है जिस पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष यानी कि मनोज तिवारी सांसद हैं, उत्तर पूर्व की सीट बताते हैं उसको यूपी दिल्ली की, तो उस पर भी मुसलमानों की काफ़ी तादाद है। खजूरी, मुस्तफ़ाबाद, सीमापुरी, नगरी, ये बहुत सारा ऐसा जाफराबाद, सीलमपुर, ये ऐसा इलाका बताया जाता है जो मुस्लिम बाहुल्य इलाका है, यहाँ पे कब्जा है। इसी तरीके से एक दूसरी सीट है जिसके अंतर्गत ओखला पूरा बहुत बड़ा इलाका है उधर बसा हुआ है, वो भी मुस्लिम जो है उस पर काफ़ी तादाद में मुसलमान हैं। लेकिन इन दोनों सीटों पर ही किसी पार्टी ने पिछले 35 सालों से, किसी पार्टी ने, वर्ड पे मेरे ध्यान दीजिएगा, किसी पार्टी ने पिछले 35 सालों से किसी भी मुस्लिम को टिकट नहीं दिया है। छोटी मोटी पार्टियों की बात करें, जैसे बसपा ने टिकट दिया और बहुत सारी पार्टियों ने टिकट दिया, उनकी कोई यहाँ पे वो चीज़ उभर के नहीं आई, वो कामयाब नहीं हो पाए। पाँच विधायकों, पांच मुस्लिम विधायकों वाली आम आदमी पार्टी ने 2019 के चुनाव में किसी भी एक सीट से मुस्लिम को टिकट नहीं दिया है। अलबत्ता इस बार कांग्रेस के अंदर से ज़रूर जोर आजमाइश हो रही है। कुछ नेता हैं जिसमें से किसी का नाम आता है चौधरी मतीन अहमद, हसन अहमद, तो इन लोगों के नाम आते हैं उभर के, ये लोकसभा चुनाव लड़ने के जो है अपनी ख्वाहिश जता रहे हैं। अब देखते हैं इनको पार्टी से टिकट मिलता है नहीं मिलता है, क्योंकि पहले तो गठबंधन ही होना है, कितनी सीट किसके हिस्से में आएगी और क्या वहाँ से कोई मुस्लिम लड़ता है कि नहीं लड़ता है, उस पर नज़र बनाए रखेंगे। खबर के तीसरे और अहम हिस्से की तरफ चलते हैं। अभी तक जो कहानी आपको सुनाई वो इस खबर के तीसरे हिस्से के लिए सुनाई, वो समझ लीजिए क्या रहा है दिल्ली का इतिहास, इस पर समझ लीजिए। जैसे मैंने आपको शुरू में कहा, जिस दिल्ली पर सैकड़ों साल मुसलमानों की हुकूमत रही और वहाँ की खड़ी हुई इमारतें इस बात की गवाही दे रही हैं, उस दिल्ली के अंदर आज़ादी के बाद लोकसभा में मुसलमानों की क्या हैसियत रही है, क्या औकात रही है, उस पर गौर करना ज़रूरी है। उन्नीस सौ बावन से लेकर 1977 तक किसी भी राजनीतिक पार्टी ने यहाँ पर कभी भी मुसलमान को टिकट नहीं दिया।
जिस वक्त इमरजेंसी हटी और इमरजेंसी हटने के बाद जब चुनाव हुआ तो चुनाव होने पर एक शख्स यहाँ पर मैदान में आए, उनका नाम था सिकंदर बख्त। सिकंदर बख्त ने यहाँ लोकदल के टिकट पर, यानी कि जो चौधरी चरण सिंह की पार्टी थी उसके टिकट पर और जनसंघ की हिमायत से चांदनी चौक सीट से चुनाव लड़ा और वो भारी मतों से यहाँ पे जीत गए 1977 में। ध्यान दीजिएगा, जीतने के बाद जैसे ही सरकार बनी पूरी तो उस सरकार में उनको मंत्री भी बनाया गया। इसके बाद वो जीतते ही भाजपा की तरफ चले गए और वो भाजपा में शामिल हो गए। भाजपा ने उनको 1980 में भी इसी सीट से लड़ाया, चांदनी चौक सीट से, और उन्नीस सौ चौरासी में भी चांदनी चौक सीट से लड़ाया, लेकिन वो जीत नहीं पाए। आगे चल के अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में इनको मंत्री बनाया गया। बाद में आखिरी दौर में, जब इनकी ज़िंदगी का आखिरी दौर था, तो उस वक्त ये केरल के राज्यपाल भी बनाए गए। यानी कि ये बीजेपी के भक्त थे और बीजेपी समर्थित थे। बीजेपी की दक्षिणपंथी राजनीति यानी कि जो कट्टरपंथी राजनीति है उसके ये हामी थे। तो मुस्लिम होने के बावजूद भी बीजेपी ने इनको अपना तीन बार, दो बार प्रत्याशी बनाया और पहली बार जो है वो लोकदल के टिकट पर लड़ रहे थे, उनको समर्थन दिया। यहाँ एक चीज़ और दिलचस्प है जो बड़ी गौर करने लायक है, जो बीजेपी मुस्लिम विरोधी अपने आप को बताती है या जिसकी इमेज मुस्लिम विरोधी के तौर पर बनी है, उसी बीजेपी के ज़िम्मे एक रिकॉर्ड दर्ज होता है दिल्ली के अंदर कि अगर मुसलमान को किसी ने टिकट दिया, चुनाव लड़ाया, तो वो थी बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी। पहले उसने बाहर से पीछे से समर्थन दिया, बाद में उसने अपने टिकट पर सिकंदर बख्त को लड़ाया। इसके अलावा जो सेकुलरिज्म का दम भरती है कांग्रेस हो या अब आम आदमी पार्टी हो, उसने अभी तक ऐसी कोई स्थिति नहीं दिखाई है, जबकि आम आदमी पार्टी तो नहीं है, कांग्रेस बहुत पुरानी पार्टी है, कि उसने कभी किसी सीट से मुस्लिम को उतारा हो। मुझे लगा कुछ आंकड़े थे आपके सामने आने चाहिए और चुनावी हलचल के बीच इन आंकड़ों पे थोड़ा गौर किया जाना चाहिए और अपने बारे में सोचना चाहिए, अध्ययन करना चाहिए। वैसे पूरे चुनाव को मैं देख रहा हूँ, मुझे लग नहीं रहा है कि कहीं से कोई मुस्लिमों की आवाज़ उठ रही है। इस बार पूरे 2019 के चुनाव में मुस्लिम बड़ा खामोश है। मैं किसी दिन इस मुद्दे पर एक अलग से खबर रखूँगा, इंतज़ार कीजिएगा। फिलहाल छोटी सी ये कोशिश अभी की कैसी लगी आपको कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने होऊंगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।